Hello friends, welcome to my channel vba Fun. और आई होप कि इसके पार्ट वन को आपने बहुत ही इंजॉय किया होगा और आपने सीख लिया होगा कि आप कैसे इमेज को Userform में इंसर्ट कर सकते हैं। उसी में उसी प्रोजेक्ट को कंटिन्यू करते हुए आज इसमें आप सीखने वाले हैं कि कैसे आप किसी फोल्डर को अगर मुझे सेलेक्ट करना है, इसका मुझे Preview देखना है तो हम Preview देख सकते हैं। तो वो हम कैसे देखेंगे वो हम बताएंगे। साथ में ये भी देखेंगे कि अगर जो लैंडस्केप फोटो है उसको लैंडस्केप व्यू में, जो पोर्ट्रेट व्यू में है उसे पोर्ट्रेट व्यू में कैसे हम डिस्प्ले करेंगे। साथ में अगर मुझे कोई पिक्चर डिलीट करना है यहाँ से डायरेक्ट, तो जस्ट हमें सेलेक्ट फोटो करना है और जो भी हमारे पिक्चर है जिसे हम डिलीट करना चाहते हैं उसे हम यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। जैसे ही हम इसे डिलीट करेंगे हमारे फाइल यहाँ से डिलीट हो जाएंगे, हमारे फोल्डर से भी वो फाइल डिलीट हो जाएंगे और आपके Userform जो है रीअरेंज हो जाएगा जैसा कि आपके फोल्डर में जितने फाइल होंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस प्रोजेक्ट का फाइल हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपने खुद से प्रैक्टिस कर सकते हैं कि इसे मैंने बनाया कैसे है। बट इतना ध्यान रखिएगा कि जब आप लोग फाइल डाउनलोड करेंगे और उसे जब ओपन करेंगे तो उसके कोड को समझने के लिए एटलीस्ट एक बार इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। उससे क्या होगा, दो बेनिफिट हैं उससे। एक तो आपको पूरी अंडरस्टैंडिंग बनेगी कि कौन सा कोड कहाँ पे और कैसे और क्यों लिखा गया है, ठीक है। और दूसरा ये है कि आप जब मेरे वीडियो को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस वीडियो में कहाँ पे और इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। तो एक तो आपका फायदा है और एक मेरा फायदा है। कि मेरा फायदा इससे ये है कि आप लोग जब वीडियो देखोगे और उसे जब, उस पर जब कमेंट करोगे तो मुझे पता चलेगा कि मुझे क्या और इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, किसी चीज़ पे और भी इसे अच्छा से बनाया जा सकता है, जिससे कि मैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे तरीके से और कुछ यूनिक आइडिया के साथ मैं वीडियो अपलोड कर सकूं। तो प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और इसी तरह हमें सपोर्ट करते रहिए। इसी के साथ चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग कोडिंग करते हैं सिलेक्ट फोटो करने का, कि जैसा कि आपने देखा था जब हम सिलेक्ट फोटो पे क्लिक कर रहे थे तो हमारे फोटो के नीचे जो चेकबॉक्स इनेबल हो जाता था उसके लिए हम पहले काम करेंगे। तो हमें सबसे पहले करना क्या है, सबसे पहले तो करना है कि जब हम इसको सिलेक्ट पे क्लिक करें तो ये डी सिलेक्ट फोटो हो जाए, फाइन। तो यहाँ पे करेंगे if me dot select photo dot caption equal to select photo, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाए, ये, ये तो हो जाए me dot selected photo dot caption equal to deselect photo. Else, else क्या हो, इल्स ठीक इसके उल्टा हो जाए, इसको यहाँ से उठाएँ और यहाँ पे डाल के इसको डाल दें हम सेलेक्ट फोटो। इससे क्या होगा ना कि जब हमारा बटन जो है वो थोड़ा एनिमेट होगा, टॉगल बटन की तरह काम करेगा, सेलेक्ट डीसेलेक्ट। तो ये तो हमारा हो गया। अब क्या है कि जब हमारा, जब हम, जब कैप्शन हमारा सेलेक्ट हो, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं जब ये सेलेक्ट पे जब हम क्लिक करें, सपोज दैट मान लो कि हमने कोई फोटो सेलेक्ट फोल्डर मैंने कर लिया, सेलेक्ट फोल्डर जैसे ही किया, यहाँ पे जो है कि जैसे ही मैं सेलेक्ट फोटो पे क्लिक करूँ तो इसके नीचे यहाँ पे जो है इसके साइड में एक चेकबॉक्स जो है, जो चेकबॉक्स होता है ना, उसको इंसर्ट कर देंगे। फाइन, वो इंसर्ट करना जरूरी है क्योंकि जब तक आप इंसर्ट नहीं करेंगे ना तो आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे कि इस फाइल को आप प्रीव्यू करना चाहते हैं, किस फाइल को आप डिलीट करना चाहते हैं। तो इसलिए हमें सेलेक्ट और डिसेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे। सबसे पहले मुझे क्या करना है, एक चीज और इसमें एक क्राइटेरिया देना है, ये क्राइटेरिया देना है कि सपोज दैट मान लो कि आपने कोई फोल्डर सेलेक्ट ही नहीं किया तो सिलेक्ट और डीसेलेक्ट काम ना कर। फाइन, तो यहाँ पे हम करेंगे if file fold equal to empty then exit सब, सीधा कर देंगे कि बाहर आ जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता है। जैसे यहाँ पे आपने क्लिक किया, इसको अगर आप क्लिक करेंगे सेलेक्ट फोटो तो ये काम नहीं करेगा क्योंकि अभी तक कोई फोल्डर आपने सेलेक्ट किया ही नहीं है। तो ये क्या होगा, ये कोई काम नहीं करेगा। अब उसके बाद करेंगे, हमें करना क्या है, हमें एक चेकबॉक्स इंसर्ट करना है। तो चेकबॉक्स कैसे इंसर्ट करते हैं, जैसे इमेज हमने इंसर्ट किया था सेम उसी तरह हम चेकबॉक्स भी इंसर्ट करेंगे। उसके लिए क्या है, देखिए सेट ये वाला कॉपी कर सकते हैं आप, जस्ट याद रखने के लिए बोल रहा हूं कि कैसे आप आराम से बना सकते हैं, और इसको पेस्ट कर दीजिए। फाइन, और इमेज, इमेज के जगह पे आप लिख दीजिए चेक बॉक्स। और ये चेक बॉक्स हम क्यों लिख रहे हैं, तो इसके लिए मैं बता दूं आपको कि इसके अगर कोई भी चेक बॉक्स लीजिए, टूल में जाइए और ये चेक बॉक्स है इसको लीजिए, इसको जब आप कर, इंसर्ट करते हैं तो इसका नाम क्या आता है, चेक बॉक्स। तो अब इसको हम क्या करेंगे, चेक बॉक्स इसीलिए हम इंसर्ट कर रहे हैं यहाँ पे। तो हम सेलेक्ट बोर्ड में चलेंगे और यहाँ करेंगे set C H box equal to photo gallery control add form check box dot one. उसके बाद यहाँ करेंगे विथ सी एच बॉक्स और इसे क्लोज कर देंगे। अब सोचो सबसे पहले मुझे क्या करना है, जब हमारा चेकबॉक्स इंसर्ट हो जाए तो उसका नाम होना चाहिए पहले कि नाम क्या होना चाहिए। तो नाम होगा, हम यहाँ करेंगे हमें, और एक दूसरी चीज, चेकबॉक्स हमें कितना बार इंसर्ट करना है, कितने चेकबॉक्स बॉक्स हमको चाहिए। तो चेकबॉक्स हमें उतना चाहिए जितना फोटो है उस फोल्डर में। तो हमारा फोटो कहाँ है, तो जब हम सेलेक्ट फोल्डर करते हैं तो हमें पता चल जाता है कि टोटल फोल्डर, टोटल फोटो कितना है, वो यहाँ से पता चलता है। तो जैसे लूप यहाँ चलाए हैं ना, यहाँ पे जैसे ही लूप चलाए हुए हैं उसी तरह यहाँ लूप चलाएंगे इस सिलेक्ट फोटो में। और इस सेट से पहले, सेट से पहले करेंगे for C H K button equal to zero to T O T photo minus one और एंड विथ के बाद इसे हम यहाँ पे क्लोज कर देंगे। नेक्स्ट सी एच के बटन और इसको थोड़ा अंदर कर देते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले इसका नेम देंगे। चेक बॉक्स का नाम क्या हो जाएगा, तो इसका नाम होगा सी एच एंड जो हमारा चेक बटन, ये जो नंबर रो जो हमारा लूप चल रहा है उसी का नंबर डालेंगे। जब पहला बार चलेगा तो उसका चेक सी एच जीरो नाम होगा, दूसरा बार चलेगा लूप तो उसका नाम होगा सी एच वन। तो उसी तरह यहाँ पे डालेंगे सी एच के बटन। फाइन, अब इंसर्ट हो गया। अब उस चेकबॉक्स की विड्थ क्या होना चाहिए, इसका विड्थ क्या होना चाहिए, तो विड्थ होना चाहिए हमारे इस इसका कंट्रोल का नाम क्या था, जो इमेज कंट्रोल हो रहा, इमेज हम जो इंसर्ट कर रहे थे उसका नाम क्या था, उसका नाम था me I M G and C H box. Image zero, image one, image two, इस तरह हमने नाम रखा था, आपने लास्ट वीडियो में देखा था। और अगर आपने नहीं देखा है लास्ट वीडियो तो ये ऊपर टॉप कॉर्नर पे आपको लिंक दिया जा रहा है, वहां पे भी क्लिक करके आप देख सकते हो। डॉट विड्थ, यानी जो चेकबॉक्स का विड्थ है उतना ही इसका विड्थ भी दे। हाइट हम कुछ नहीं करेंगे, बट उसका लेफ्ट पोजीशन क्या होगा, जो हमारा चेकबॉक्स है उसका लेफ्ट पोजीशन क्या होगा, तो सेम इसका जो हमारा इमेज है इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, इमेज का ही हम रेफरेंस लेंगे, बार बार करेंगे डॉट लेफ्ट, लेकिन थोड़ा सा चाहते हैं कि लेफ्ट और बढ़ जाए, क्योंकि अगर लेफ्ट हम करेंगे यहाँ पे, सपोज दैट मान लो कि यहाँ पे हमने फोटो सेलेक्ट किया, अब इस चेकबॉक्स की साइज तो विड्थ तो इसके बराबर में हो जाएगा, लेकिन लेफ्ट जो है कहाँ से रखे, तो लेफ्ट थोड़ा सा इसके अंदर रखे हम, फाइन। तो थोड़ा सा अंदर रखने के लिए हम क्या करेंगे, या तो 10 पॉइंट जो है ना अंदर कर देते हैं इसे, 10 पॉइंट लेफ्ट से कर देंगे या 10 पॉइंट नीचे से कर, तो यहाँ पे यहाँ पे यही करेंगे लेफ्ट प्लस 10, और इसका टॉप क्या होगा, टॉप फिर सेम वही होगा, इसको कॉपी करेंगे और इसके जगह पे हम टॉप कर देंगे प्लस फिर इसका हाइट भी लेंगे। जो हमारा इमेज है उसके टॉप जहां से स्टार्ट हुआ वो हुआ, उसके नीचे उसका जो उसके बाद उसकी जो हाइट है वो प्लस की है और माइनस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या है आप देखो, यहाँ पे हमने जब सिलेक्ट फोल्डर किया, फोटो यहाँ पे लिया, जब इमेज यहाँ पे पहले तो इसका इमेज का टॉप देख लिया, फिर इस इस इमेज का जो हाइट है उसका ले लिया, तो यहाँ पे इंसर्ट होगा, लेकिन इससे मुझे थोड़ा सा अंदर चाहिए तो माइनस करना होगा मुझे, तो हम माइनस टेन यहाँ पे करेंगे। जैसे यहाँ पे हमने प्लस टेन किया था क्योंकि लेफ्ट से बढ़ाना था, तो यहाँ हम माइनस टेन कर देंगे। फाइन, ओके। एक बार चलिए इसे हम रन करके देखते हैं और आपको बताते हैं तो समझ में आएगा। यहाँ पे फोटो आपने सेलेक्ट किया, जैसे ही आप सेलेक्ट फोटो पे क्लिक करेंगे डेबुक क्यों आया, सॉरी सी एच बॉक्स नहीं, यहाँ पे चेक बटन, जो हमारा लूप का नाम क्या है, चेक बटन है, तो सी एच के बटन जितने भी हैं उसको सी सी एच के बॉक्स जो मैंने लिखा है उसको सी एच के बटन करना है, क्योंकि यहाँ नंबर मुझे लेना है ना। अब इसे हम रन करते हैं, चलिए तो इसे एक बार रन करके देख लेते हैं। तो जैसे ही हम सेलेक्ट फोल्डर करेंगे, पहले फोल्डर सेलेक्ट करेंगे, फिर हम करेंगे सेलेक्ट फोटो। जैसे ही सेलेक्ट फोटो कीजिए किए तो देखिए आ गया ना ये। लेकिन अब यहाँ देखिए प्रॉब्लम क्या है, अगर हमने इसका विड्थ कितना लिया था, जितना इमेज का विड्थ है उतना ही लिया था, तो इसलिए ये इधर थोड़ा एक्स्ट्रा आ गया, फाइन। तो इसको क्या करना होगा, हमें माइनस करना होगा इसके विड्थ से, ठीक है। दूसरा आप देखेंगे इसके जो नीचे ऊपर तो ज़्यादा आ गया, ये सॉरी लेफ्ट से ये ज़्यादा अंदर चला गया, लेकिन नीचे से कम गया है, यानी ज़्यादा ऊपर नहीं गया है। तो मुझे थोड़ा सा ये एक दो बार मिलाना पड़ेगा। तो इसको कैसे मिलाएंगे, तो यहाँ पे चलेंगे और लेफ्ट वाले को हम फाइव कर देंगे, इसे यहाँ से क्लोज करना होगा, इसको थोड़ा कम कर देंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा लेफ्ट में भाग रहा है और ये सब ज़्यादा कुछ नीचे जा रहा है, तो इसको हम कर देंगे फाइव, ठीक है। तो फाइव नहीं, इसे कर देंगे फिफ्टीन, यानी ज़्यादा माइनस करना है। और विड्थ में हमें कितना करना है, जितना इसका इधर हम बढ़ा रहे हैं, पाँच बढ़ा रहे हैं, उतना ही इधर हम माइनस कर देंगे, फाइन। तो जब अब, अब इसे हम अगर रन करते हैं तो यहाँ पे देखिएगा आप, ये अभी सही आना चाहिए, लेकिन चलिए एक बार देखते हैं। तो ये हमारा परफेक्ट आ गया। अब अब ये जो देखना है कि ये इसको ट्रांसपेरेंट करना है इस चेक बॉक्स को, तो इस चेक बॉक्स को ट्रांसपेरेंट करने के लिए हम क्या करेंगे, जस्ट यहाँ पे आप देखेंगे dot back style equal to zero कर देंगे, ओनली बैक स्टाइल जीरो करना है। तो सिलेक्ट फोटो, तो ये आपका आ गया, सही जगह पे आ गया है। अब हम चलते हैं इसका कि अगर डी सेलेक्ट करते हैं तो क्या हो, क्योंकि सिलेक्ट करने पे तो हो जाए, लेकिन डी सेलेक्ट होने पे भी तो कुछ होना चाहिए। तो डी सेलेक्ट होने पे आप सेम क्या करो, ये लूप लो, लूप तो उतना हमें चलाना ही चलाना है, पेस्ट करेंगे और नेक्स्ट सी एच के बटन, और यहाँ पे सीधा करेंगे me dot control dot remove, और उसके बाद क्या करना है, रिमूव के बाद कौन सा कंट्रोल हमें रिमूव करना है, तो हमने नाम क्या दिया है यहाँ पे, सी एच, सी एच एंड हमारा कौन सा लूप कौन सा है, सी एच के बटन, सी एच के बटन, दैट्स इट. इतना ही करेंगे। और इसमें, इसमें ऑन एरर देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसमें एरर नहीं आएगा। क्यों नहीं एरर आएगा कि जब यहाँ पे कोई फोटो नहीं होगा तो ये काम करेगा नहीं सिलेक्ट फोटो। सपोज इट मान लीजिए देखता हूँ करके सिलेक्ट फोटो, पहले तो हम ये फोटो सेलेक्ट करके देख लेते हैं। हमने यहाँ पे सिलेक्ट फोटो किया तो ये जितने चेकबॉक्स हैं आगे, अब इसे हम डी सेलेक्ट करते हैं, डी सेलेक्ट किया हट गया। लेकिन सपोज दैट मान लीजिए किसी फोल्डर में कोई फोटो नहीं है, यहाँ पे कोई फोटो नहीं है और हम यहाँ पे सिलेक्ट फोटो कर रहे हैं, तो ये भी ये काम कर रहा है।
तो हमें यहाँ पे कंडीशन क्या देना होगा, एक कंडीशन और देना होगा मुझे सेलेक्ट फोटो में कि जो हमने यहाँ पे फाइल फोल्ड दिया है ना, तो उसकी जगह पे हम लिख देंगे T O T photo is equal to zero then exit sub. यानी टी ओ कोई भी फोल्डर सेलेक्ट करेंगे, अगर उसमें कोई फोटो नहीं होगा तो आपका जो टोटल फोटो है उसकी वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। तो आप इसको अगर रन करेंगे और यहाँ पे सेलेक्ट फोटो अभी करेंगे तो भी काम नहीं करेगा, और अगर कोई बिना फोटो का फोल्डर सेलेक्ट कर लेते हैं तो भी ये काम नहीं करेगा। लेकिन जैसे ही कोई फोटो वाला जिसमें फोटो हो उस फोल्डर को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, ये सेलेक्ट करेंगे सेलेक्ट बटन आएगा, डीसेलेक्ट करेंगे डीसेलेक्ट बटन होगा। फाइन, तो सेलेक्ट और डीसेलेक्ट का हमारा काम हो गया। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे करना है दूसरा हमारा होगा डिलीट के लिए। तो डिलीट के लिए सिंपल सा जो हमने लूप का यूज किया है यहाँ पे, ये वाला चीज इसको उठा लेंगे और डिलीट वाले इसमें चलेंगे बटन में और डिलीट पे यहाँ पे डालेंगे, यहाँ पे भी सेम कंडीशन डाल देंगे कि if T O T photo equal to zero then exit sub. उसके बाद हम यहाँ पे लूप लेंगे और यहाँ पे जस्ट क्या करना है, यहाँ पे ये चीज देना, तो लूप तो चलाना है लेकिन इसके पहले यहाँ पे एक कंडीशन देना है। कंडीशन क्या देना है, इफ मी सी एच यानी जो हमारा बटन है वो ट्रू हो, मतलब सिलेक्ट किया गया हो, इक्वल टू ट्रू, देन उस कंट्रोल को ये रिमूव कर देगा। फाइन, और ये बाहर आ जाएगा। और बाहर आने के बाद क्या हो, जितने भी हमारे इमेज हैं वो सारे के सारे रिमूव हो जाने चाहिए। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको जो है इसको हम इसके बाहर रखेंगे, लूप के बाहर, क्योंकि हमें क्या करना है, सारे जितने हमारे चेकबॉक्स हैं सबको हम डिलीट करना चाहते हैं। बस केवल जो हमारा फाइल है, यहाँ पे हम अभी नोट दे रहे हैं कि फाइल टू बी डिलीटेड, यहाँ पे फाइल डिलीट करने का हम कोड डालेंगे। ठीक है, तो हम इसे रन करते हैं एक बार, पहले देखते हैं कि यहाँ होता है या नहीं होता है। तो हम यहाँ पे फोटो को सिलेक्ट किए और हम चाह रहे हैं कि जैसे ही हम सिलेक्ट फोटो करें और इस पे क्लिक किए तो हमारा ये फोटो डिलीट होना चाहिए। तो हम अभी चेकबॉक्स को केवल डिलीट कर रहे हैं। जैसे ही डिलीट करेंगे नेक्स्ट विदाउट, जैसे ही यहाँ रन करेंगे, अभी फिर प्रॉब्लम आया, आ, नहीं, इससे जो है यहाँ पे हमें ही यहीं पे डालना होगा, यहाँ पे नहीं, क्योंकि बाहर निकलने पे क्या होता है ना, चेक बटन का जो वेरिएबल है, जो वैल्यू है, वो इसको यहाँ नहीं मिल रहा है, इसीलिए प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। अब जैसे सपोज डेट मान लीजिए कि डिसलेक्ट सेलेक्ट फोटो कीजिए और इसे डिलीट करना है मुझे, जैसे ही आप डिलीट पे क्लिक करेंगे तो देखिए ये हट गया।
फाइन। जब ये हट जाए तो हमारा फोटो भी यहाँ से क्या-क्या डिलीट होना चाहिए, जब ये हट जाए और ये फाइल डिलीट हो जाना चाहिए, ठीक है। तो फाइल का हम बाद में करते हैं, पहले क्या करेंगे, जब ये डिलीट हो उसके बाद जितने हमारे चेकबॉक्स है तो फिर से एक बार लूप और हम चला लेंगे, इसी को दोबारा से लूप चलाएंगे और यहाँ पर, यहाँ पर एक एरर देंगे, ऑन एरर, यहाँ पे नहीं, इसके लूप के अंदर चलाइए। क्यों, एक सेकंड रुकिए, मैं यहाँ पे नोट बना देता हूँ, remove all check box and images. Check box और इमेज दोनों डिलीट होना चाहिए। क्यों, मान लीजिए कि अगर आपका फोटो डिलीट हो गया तो दोबारा से वो फोटो आना चाहिए ना, वो फोटो डिलीट हो जाए और रीअरेंज हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसके बाद करेंगे ऑन एरर रिज्यूम नेक्स्ट। वो क्यों बोल रहा हूं मैं ऑन एरर रिज्यूम नेक्स्ट, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी हम पहला कंट्रोल को डिलीट कर दिए हैं, ठीक है। तो पहले को डिलीट कर दिए हैं और अगर यहाँ पे दोबारा से उस, मान लीजिए कि आपने जीरो चेकबॉक्स जीरो को डिलीट कर दिया और दोबारा से ये डिलीट यहाँ पे करेगा तो क्या होगा, एरर आ जाएगा आपका। एरर आएगा तो फिर उस एरर को हैंडल करने के लिए हम यहाँ पे डाल देंगे ऑन एरर रिज्यूम नेक्स्ट। अब यहाँ पे क्या करना है, मुझे दोनों चीज डिलीट करना है, एक तो चेकबॉक्स को डिलीट करना है और एक मुझे क्या डिलीट करना है, मुझे इमेज को। तो हमारा इमेज का नाम क्या है, इमेज। अब जैसे ही आप इस पे रन करेंगे और इसके बाद क्या हो, जब ये इमेज इस पे आपका टोटल जो है एक बार डिलीट हो जाए तो सेलेक्ट बटन जो है वो क्या हो जाए, डीसेलेक्ट बटन हो जाए। जो डीसेलेक्ट लिखा हुआ है वो फिर से डीसेलेक्ट हो जाए। तो हम यहाँ पे लिख देंगे लास्ट में इस एंड if से पहले हमारा क्या होना चाहिए, फिर से जब नेक्स्ट चेक बटन, जब मेरा काम पूरा डिलीट हो जाए, ज़्यादा, अ, सारा पिक्चर और चेकबॉक्स जब डिलीट हो जाए तो दोबारा से हमारा ये insert image वाला जो है वो रन करना शुरू हो जाए, क्योंकि वहां से उस फाइल को डिलीट कर देगा तो हमारा उस दोबारा क्या होगा, फाइल, फाइल दोबारा हमारा कम हो जाएगा, तो दोबारा वो इंसर्ट होगा आपका। एक चीज़ और करना है, सेलेक्ट फोटो में जब ये क्लोज हो जाए तो अब हम यहाँ पे डिलीट में क्या करेंगे, जब ये डिलीट कर दे उसके बाद हमारा जो इमेज, अ, जो कैप्शन है, डिलीट बटन का कैप्शन, सॉरी इसका सेलेक्ट फोटो का जो कैप्शन है वो क्या, क्या हो जाए, डीसेलेक्ट से सेलेक्ट पे आ जाए। तो me dot sel photo dot caption equal to select photo. अब चलिए इसे रन करते हैं और देखते हैं। सेलेक्ट फोल्डर, फोटो हमने सेलेक्ट किया और इसको या इसको हमने सेलेक्ट किया, इसे डिलीट करना है। जैसे ही हम डिलीट करेंगे तो आप देखेंगे इसको डिलीट कर दिया और दोबारा से इंसर्ट कर दिया, तो हमारा काम वो अच्छा से कर रहा है। अब सपोज that मान लीजिए कि हम फोल्डर में चलते हैं और इसमें एक दो फोटो एक्स्ट्रा कर देते हैं, जैसे चेरी का एक एक्स्ट्रा कर दिया पोमेग्रेनेट का अनार का भी एक एक्स्ट्रा कर दिया, क्योंकि डिलीट करूंगा तो कम से कम फोटो डिलीट ना हो। ओके, अब यहाँ पे क्या करेंगे डिलीट में, यहाँ जो हम कंट्रोल रिमूव कर रहे हैं ना, या तो आप इसको यहाँ नहीं भी देंगे तो काम चलेगा, क्योंकि फाइनली ये यहाँ पे सभी को डिलीट कर रहा है। फाइन, तो यहाँ पे हम इसको हटा भी सकते हैं, ज़रूरत नहीं है रखने का, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि क्या करें। और यहाँ पे करेंगे कील और कौन सा फाइल मुझे डिलीट करना है, क्योंकि जो चेकबॉक्स फाइल पाथ क्या है, यहाँ पे करेंगे फाइल पाथ और कौन सा फाइल पाथ, फाइल पाथ आपने एरे जो बना रखा था लास्ट वीडियो में हमने बताया था कि उसमें कौन सा फाइल जीरो, जैसे एरे में बताया था जीरो से स्टार्ट होता है, तो यहाँ चेक बटन जीरो से स्टार्ट हो रहा है। जो भी चेक बॉक्स वो सिलेक्ट किया होगा उसी के फाइल को वो डिलीट करेगा, तो सी एच के बटन, दैट्स इट। अब सपोज that मान लो आप रन करो, यहाँ पे हमने यहाँ पे सिलेक्ट फोल्डर किया और अब इसमें हम सिलेक्ट फोटो गए और मुझे ये जो चेरी है इससे हम डिलीट करना चाहते हैं। यहाँ पे दो चेरी है, हमने डिलीट किया तो आप देखेंगे ये आपका एक फाइल के साथ हट गया। बेसिकली क्या हुआ ना कि आपके फोल्डर से ही वो फाइल हट गया। फाइन, और फाइल जब फोल्डर से हट गया तो दोबारा से हमने insert image का कोड रन किया था। आप देखेंगे यहाँ पे डिलीट के बाद हमने यहाँ पे दोबारा insert image रन किया था, तो इसलिए दोबारा से उस फाइल को चेक कर रहा है और वहां से आपके सारे फोटो को फिर से आपके Userform में इंसर्ट कर रहा है। तो ये तो हो गया आपका सेलेक्ट फोटो और डीसेलेक्ट फोटो और डिलीट करने का। अब मेन आता है यहाँ पे Preview करने का कि Preview कैसे करें। ओके, तो चलिए सबसे पहले एक बड़ा ही सिंपल तरीका मैं बता देता हूँ कि अगर उस तरह का कुछ करना हो तो आप कैसे करोगे। इस डिलीट वाले को उठा लीजिए और ये वाला कॉपी कर लीजिए यहाँ तक, ठीक है। सिंपल सा तरीका जो है वो बताता हूँ Preview का, बाद में मैं बताऊंगा कि Userform में कैसे हम करेंगे। इफ एक लूप चलेगा यहाँ पे for C H K button equal to zero to T O T photo minus one, और रिमूव यहाँ नहीं करेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले इफ, सॉरी यहाँ पे इफ लिखा हुआ है तो इफ लिखने की जरूरत नहीं है मुझे। हम यहाँ पे जस्ट लिखेंगे कि अगर चेकबॉक्स हमारा ट्रू हो तो क्या हो, हम ये भी कर सकते हैं this workbook dot follow hyperlink और फाइल पाथ हमारा क्या हो जाएगा, file path array C H K button, that's it. इससे भी आप डायरेक्ट कंप्यूटर के इससे Preview देख सकते हैं। जो आपके विंडोज का सिस्टम जो होता है, विंडोज का जो फोटो व्यूअर होता है, उससे आप डायरेक्ट व्यू कर सकते हैं। यहाँ पे मान लीजिए सिलेक्ट किया और इसे मुझे देखना है, जैसे ही आप Preview पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आप उस फाइल को ओपन कर देगा ये।
फाइन। तो चलिए, ये तो बड़ा ही सिंपल तरीका था कि इसको फाइल को देखने के लिए, लेकिन हम चाहते हैं कि एक Userform ले और उसमें हम इसको दिखाएं और वो पोर्ट्रेट और लैंडस्केप दोनों साइड में हमें दिखाए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले देखिए यहाँ पे एक Userform हमने लिया है, जस्ट Userform ले लिया है, जिसका साइज जो है हमने अपने तरीका से लिया है 327.5, इसका हाइट है, इसका विड्थ जो है 510 है। और इसका जो है इस पर क्लिक करके यहाँ पे पिक्चर जो है, पिक्चर का कुछ नहीं रहेगा, लेकिन यहाँ पे पिक्चर साइज मोड जो है ना उसको हम कर देंगे स्ट्रेच। फाइन, बस इसमें इतना ही करना है। इसमें आप देखेंगे कोड केवल दूसरी चीज का है, वो मैं आपको बताऊंगा कि ये क्या है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं Preview बटन में, Photo Gallary में जाएंगे और Preview पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, अगर ये ट्रू हो तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसका नाम क्या है इस Userform का, फोटो Preview, ठीक है। तो करेंगे photo preview dot picture equal to load picture, और लोड पिक्चर कौन सा, वही सेम रहेगा, फाइल पाथ, और हमारा हो जाएगा सी एच के बटन, दैट्स इट, ठीक है। अब इसको आप करेंगे, चलिए तो अब इसे रन करके देखते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम सेलेक्ट फोटो करेंगे और फोटो पे क्लिक किया, पे क्लिक किया और फोटो पे करते हैं तो Preview. अब ये फोटो तो आ रहा है, लेकिन ये आप देख रहे हो कि सारा फोटो वाइड एंगल में ही दिखा रहा है मुझे, सारा फोटो। और इसमें एक एरर और भी है, मान लीजिए कि आप मल्टीपल सेलेक्ट कर लेंगे तो ये दो बार आपको दिखाएगा, एक बार क्लोज करेंगे फिर दूसरी बार आएगा। तो हम ये सब नहीं चाह रहे हैं, हम चाह रहे हैं कि एक बार जब क्लिक करें तो यहाँ से ये हट जाए, फाइन, यानी ये जो हमारा ट्रू है ये फॉल्स हो जाए, ओके। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, और एक दूसरा चीज़ और, मान लीजिए कि आपने यहाँ पे कोई सिलेक्ट नहीं किया और ये डीसेलेक्ट फोटो है, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो एरर आएगा। तो इस एरर को हैंडल करने के लिए हम क्या करेंगे, तो इसके लिए हम करेंगे, यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे if me dot sel photo not equal to, क्या नाम था इसका फोटो का, देख लेता हूँ एक सेकेंड। तो यहाँ पे हमने फोटो लिया, रन किया, and then click on the select photo, then deselect photo, fine, okay. तो अब इसमें हम क्या करेंगे, Preview में चलेंगे और यहाँ पे करेंगे not equal to deselect photo, then exit सब, यानी अगर वो डीसेलेक्ट फोटो नहीं हो तो बाहर आ जाए। क्यों बाहर आ जाए, क्योंकि आपने कोई फोटोज अभी तक तो सिलेक्ट ही नहीं किया है, तो वो Preview रन करके क्या होगा, तो वो बाहर आ जाएगा, फाइन। उसके बाद यहाँ पे क्या हो कि जब ये चेक बटन इसको ट्रू मिल जाए तो यहाँ पे कहिए इसी में कर दीजिए, क्योंकि हमने कहा है कि जो मल्टीपल फोटो आ रहे हैं वो मुझे नहीं चाहिए। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे और इसके नीचे डाल के इसको फॉल्स कर देंगे। अब इसमें क्या होगा ना कि जब आप इसे सिलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट फोल्डर, और मान लीजिए कि आपने कोई फोटो सेलेक्ट किया मैंने ये फ़ोटो सेलेक्ट किया और इस पर सिलेक्ट फ़ोटो किया। अब इसको जैसे ही हम करेंगे और जब हम इसे Preview करेंगे तो ये Preview नहीं हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है? आ, इसे रन करते हैं और देखते हैं। एग्जिट सब आ रहा है, यानी not equal to deselect photo. यहाँ पे स्पेलिंग गलत है, ठीक है, जो स्पेलिंग इसका है वही स्पेलिंग यहाँ होना चाहिए। देख लीजिए ये जो है ना D E S E L E C T, D E L E, यहाँ पे एल ई डालना है मुझे। अब आप इसे रन करेंगे तो ये रन करना चाहिए। चलिए तो Preview करते हैं, तो इसे रन किए, अभी भी एग्जिस्ट आ रहा है, क्या हो रहा है? Selected photo equal D E S E D E S E D select D select. इसे फिर से रन करना होगा और रन कीजिए, सेलेक्ट फोल्डर फोटो ओके। मैं ये सब चीज़ें चाहूँ तो कट कर सकता हूँ और फास्ट कर सकता हूँ, लेकिन मैं फास्ट नहीं कर रहा, मैं एक एक चीज़ बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं इसे सेलेक्ट किया, अब इसे रन करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये बाहर अब नहीं जाएगा, अभी भी बाहर जा रहा है। क्यों जा रहा है? स्पेलिंग देखिए डी ई। अब देखिए यहाँ पे कैपिटल और स्मॉल का भी फर्क ले रहा है ये, इसमें देख रहे हैं एस जो है छोटा लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको छोटा करना होगा। तो इसे फिर से हमें री रीस्टार्ट करना पड़ेगा। सेलेक्ट फोल्डर जाएंगे, अब हम इस पर सेलेक्ट बटन करके इस पर क्लिक करते हैं Preview पे, तो अब क्या होता है देखते हैं। अभी ये सही से काम कर रहा है। तो अगर हम इसे रन करें तो ये हमारा Preview कर रहा है और जैसे ही Preview कट कर रहे हैं ये फॉल्स हो जा रहा है। फाइन, अब ये तो हो गया हमारा Preview का काम, लेकिन जब Preview हो जाए उसके बाद हमें क्या करना है? उसके बाद हमें करना है कि जो हमारा पिक्चर है, जो हमारा Userform है, उसको रिसाइज करना है। तो रिसाइज करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे विथ फोटो Preview, जो इस Userform के साथ काम करते हैं उसको हम एक अंदर ले लेते हैं कि बार बार फोटो Preview फोटो Preview ना लिखना पड़े। और यहाँ पे कर देते हैं रिसाइज ऑफ Userform, यानी जो हम कर रहे थे ना कि सारा अभी वाइड मोड में दिखा रहा है, लेकिन हम चाह रहे हैं कि जो फोटो, जैसे यहाँ पे जो फोटो पोर्ट्रेट है वो पोर्ट्रेट में दिखाए, जो फोटो वाइड में है वो वाइड में दिखाए। फाइन, तो यहाँ पे करेंगे set I M G equal to create object. Create object क्या, एक आता है डब्ल्यू आई ए, ये इमेज के लिए आता है, डॉट इमेज फाइल।
इससे क्या होता है कि ये आपके फोटो के प्रॉपर्टीज में जाके, यानी उसके प्रॉपर्टीज के गुण को लेता है, यानी प्रॉपर्टीज में जाके उसका साइज क्या है, उसकी लंबाई क्या है, उसकी चौड़ाई क्या है, जो आप किसी फोटो का यहाँ पे आप देखोगे, इसको प्रॉपर्टीज पे करोगे आप और देखो आप डिटेल में जाओ, डिटेल में ये देख रहे हो कि इसका हमें निकालना है विड्थ और हाइट निकालना है कि इसका विड्थ कितना है और इस पिक्चर का हाइट कितना है। अगर इसका विड्थ ज़्यादा है इसका मतलब है कि ये वाइड एंगल में होगा, और इसका अगर हाइट ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि उस फोटो का पोर्ट्रेट ज़्यादा होगा। जैसे आप देखो ये हमने विड्थ वाले का किया है, ये पोर्ट्रेट है, तो इसका प्रॉपर्टीज कर, और इसके प्रॉपर्टीज का डिटेल देखिए कि इसमें विड्थ क्या है, विड्थ कम है लेकिन इसका हाइट ज़्यादा है, तो इसका मतलब है कि ये पोर्ट्रेट है, और जिसका कम है उसका क्या है, वो लैंडस्केप है। ओके, तो यहाँ पे यही चीज़ें जो है हमें वहाँ पे लेना है। तो हम वो किसके थ्रू लेते हैं, तो हम ये W I A image file के थ्रू लेते हैं। इसके लिए कोई आपको रेफरेंस ऐड ऑन करने की जरूरत नहीं है एडिशनली, जो ऑलरेडी है विजुअल बेसिक फॉर एप्लीकेशन बस वो लेना है, कोई एडिशनल आपको रेफरेंस लेने की जरूरत नहीं है। ओके, अब यहाँ पे करेंगे I M G dot load file, और लोड फाइल हमें क्या करना है, लोड फाइल जो हमने यहाँ पे ये जो फाइल दिया है, फाइल का नाम यहाँ जो एरे के थ्रू लिया है वही हम यहाँ पे देंगे, file path C H K button, ये करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे इसको नहीं, यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा, ये पहले जाएगा, ये नहीं लिखना है हमें, यहाँ पे करना हो चाहिए विथ I am जी, क्योंकि जब लोड फाइल हो जाए तो मुझे I am जी का गुण लेना है, प्रॉपर्टी निकालना है। तो यहाँ पे हम करेंगे I M G dot width greater than I M G dot height, if कर दीजिए यहाँ पे, sorry, if I M G width equal to greater than I M G height, यानी हाइट से अगर विड्थ ज़्यादा बड़ा हो तो क्या होगा, इसका मतलब है कि वो फाइल जो है आपके लैंडस्केप में ही आना चाहिए, क्योंकि विड्थ ग्रेटर देन है हाइट से। देन क्या होगा, देन हम करेंगे preview dot height equal to कितना होना चाहिए हाइट, तो हम उसका 400 हाइट ले लेंगे जो हमने ऑलरेडी साइज बना रखा है, और इसका विड्थ क्या हो जाएगा, photo preview dot width equal to 600, क्योंकि विड्थ हमें ज्यादा करना है। फाइन, इल्स, इल्स करने पे हमें क्या करना होगा, इसको, इसी को कॉपी करना है जस्ट मुझे, और यहाँ पे पेस्ट करेंगे, यहाँ पे इसे क्लोज कर देते हैं और इसको जस्ट हम उल्टा कर देंगे, इसको 600 कर देंगे और इसको 400 कर देंगे। फाइन, अब इसको अगर हम रन करके देखते हैं तो क्या होता है, चलिए एक बार देखते हैं रन करके। तो यहाँ पे हम फोटो को लिए ओके किया, देन हम सेलेक्ट फोटो पे क्लिक करके मान लीजिए कि ये मेरा एक पोर्ट्रेट फोटो है, इसको Preview करते हैं तो ये पोर्ट्रेट में आ गया, लेकिन ये कुछ ज़्यादा बड़ा हो गया, Userform का साइज जो है ना कुछ ज़्यादा बड़ा हो गया, तो इसको हम थोड़ा कम कर देते हैं। कम नहीं करेंगे, हमने गलत किया है, हमने गलती क्या किया है ये देखिए, हमने हाइट को बढ़ा दिया है बहुत ज़्यादा, हमें लगता है ये 500 कर देते हैं और इसे भी 500 ही कर देते हैं, 600 नहीं करते हैं। अब इसे रन करके देखते हैं। ये अपने साइज के ऊपर है कि आप कौन सा साइज में देखना चाहते हो, कौन से साइज में आप इसे सेट करना चाहते हो, तो आप एक बार दो बार करके आप देख सकते हो। तो हम यहाँ पे सेलेक्ट फोटो किया और इसे हमने सेलेक्ट किया और इसे सेलेक्ट फोल्डर किया, सॉरी इसे मैंने Preview किया, तो ये अब सही आ रहा है ना। और इसी में अगर कोई वाइड एंगल का फोटो हम लेते हैं तो क्या होता है, तो ये वाइड में इस तरह आ रहा है। फाइन, तो ये हमारा देख लीजिए कि ये कैसे हो रहा है। फाइन, ओके, तो अब यहाँ Preview पे चलेंगे। ओके, तो हमारा Preview का काम भी अब हो गया। Preview के लिए बस इतना ही कोड लिखना है, ये एक मेजर है बस यहाँ से लेके यहाँ तक, जिससे कि हम इमेज के प्रॉपर्टी को ले रहे हैं। अगर केवल डिस्प्ले कराना है एक ही साइज में तो बस केवल इतना कोड लिखना है, और थोड़ा उसे रिसाइज करना है तो उसके लिए आपको ये वाला कोड लिखना पड़ेगा। फाइन, चलिए ओके, अब हम चलते हैं कि जब हम इस पर माउस को ओवर करें तो ये क्या हो कि इसका कलर है, उसका बैक कलर जो है ना वो चेंज हो जाए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, चलिए तो उसके लिए हम क्या करेंगे कि इसके इस पे चलेंगे माउस ओवर पे, ठीक है, सबके माउस ओवर पे चलेंगे। सबके जब माउस ओवर पे चलेंगे तो इस सबका क्या कीजिए, एक माउस ओवर यहाँ पे है, माउस मूव, जब उस पर माउस मूव हो तो क्या हो, माउस मूव, माउस मूव हो तो सीधा करेंगे me dot preview button dot back colour, और जो भी कलर आपको लेना है, मान लीजिए कि यहाँ से देख लीजिए कि कौन सा आपको बैक कलर चाहिए। आपको मान लीजिए कि ये बैक कलर चाहिए, मान लीजिए कि ये बैक कलर चाहिए, तो इसको ये कॉपी कीजिए और यहाँ पे ये इक्वल टू भी कर दीजिए, यही कलर पेस्ट कर दीजिए यहाँ पे, वहाँ से ये बैक कलर को कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दीजिए। आप आर जी बी भी कर, कर सकते हैं। उसके साथ बैक स्टाइल जो है हम ट्रांसपेरेंट से जीरो कर देंगे। यहाँ पे करेंगे me dot back style preview button dot back style equal to one, यानी ये है ना ओपेक और ट्रांसपेरेंट, तो हम वन भी कर सकते हैं या ए भी लिख सकते हैं। तो हम सिंपल सा कोड लिखते हैं, वन कर देते हैं। यहाँ पे लिखा रहता है वन और टू, यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पता चलेगा जीरो और वन। बैक बॉर्डर स्टाइल के लिए, सॉरी बैक स्टाइल के लिए यहाँ पे चलेंगे तो जीरो ट्रांसपेरेंट है और वन जो है हमारा फील के लिए। तो हम यहाँ पे क्या किए, वन कर दिए। फाइन। अब क्या है कि जैसे ही अगर आप इस पर माउस मूव करेंगे तो ये पीला हो जाएगा, लेकिन हम इससे जब बाहर निकले तो ये क्या हो जाए, इसके जो जितने भी हमारे कलर है वो हट जाने चाहिए, फिर जो बैक कलर है वो नॉर्मल हो जाना चाहिए। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, ये जो फॉर्म फ्रेम हमने लिया था वो इसीलिए हमने लिया था, कि यहाँ पे करेंगे माउस मूव, इसका भी करेंगे माउस मूव, क्योंकि मैंने यहाँ पे आप देखेंगे हमने ये जो दिया है Photo Gallary में, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा स्पेस है। जैसे ही यहाँ से बाहर आएंगे तो इस पे माउस मूव करेगा, जैसे ही माउस मूव हो तो ये जितने बटन है, क्या क्या बटन है हमारे, preview button, cell folder, folder, cell photo और डिलीट बटन। तो यहाँ पे करेंगे हम me dot preview button dot back style equal to zero, यानी हमें ट्रांसपेरेंट करना है, तो ट्रांसपेरेंट के लिए हमारा क्या है, जीरो है, फाइन। और इसी को कॉपी कर लीजिए और इसको चार बार पेस्ट कर लीजिए और यहाँ पे कर दीजिए Preview बटन के बाद क्या है, सेल फोटो, फिर उसके बाद यहाँ क्या है, सेल फोल्डर, फिर यहाँ पे क्या है हमारा, आ, डिलीट बटन, यही है ना डिलीट बटन। देख लेते हैं एक बार क्या है ये, मी डॉट डिलीट बटन, ठीक है यही है, ये जीरो हो जाएगा। अब क्या है कि जैसे रन कीजिए, अब यहाँ पे माउस लगा पीला तो हो गया, लेकिन जैसे ही बाहर जाएगा ये खत्म हो गया। तो आप समझ सकते हो कि एक लाइन का कोड मैंने इसमें डाला है। उसी तरह सभी में एक लाइन का कोड हम डाल देंगे। क्या क्या डालेंगे, ये Preview बटन में चलिए, इसी को कॉपी कर लीजिए, इस दोनों को कॉपी कर लीजिए और चलिए आप बटन में सेलेक्ट फोल्डर पे चलेंगे और यहाँ पे जो है सबसे ऊपर में हम यहाँ पे डाल देंगे इसे, ठीक है। और यहाँ पे क्या करेंगे, Preview बटन की जगह पे कर देंगे सेल फोल्डर, यहाँ पे भी कर देंगे सेल फोल्डर। फिर हम चलते हैं तीसरे बटन में, यहाँ पे भी कर देंगे हम स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में नहीं करेंगे हम, यहाँ पे करेंगे जब ये सेलेक्ट हो तब, जब इस पे नहीं, हमें माउस ओवर पे ही ले जाना है ना, तो माउस ओवर के लिए हमें सबसे पहले देना होगा, कोई कंडीशन के नहीं है। जैसे ही उस पर माउस हो तो माउस मूव हो तो हमारा कलर चेंज हो। तो यहाँ पे फिर इसे जाएंगे, उसके बाद करेंगे सेल फोटो, फाइन। चलिए सेलेक्ट फोटो हो गया। अब एक बार डिलीट बटन पे चलते हैं। डिलीट बटन में हमारा ये रहा, इसके ऊपर भी हम ये डाल देते हैं, यहाँ पे कर देंगे डिलीट बटन और इसको भी कर देते हैं डिलीट बटन। चलिए अब रन करके देखते हैं। अब इस पे गए, बाहर आए, ख़त्म हो गया। इस पे गए, सेलेक्ट फोल्डर नहीं आया। क्यों नहीं आया सेलेक्ट फोल्डर पे? क्योंकि हमने क्या किया है, सेलेक्ट फोल्डर पे क्यों नहीं आया, select folder back style equal to one, select folder dot click पे हमने डाल दिया है। सॉरी, हमने सारा जो है ना कोड गलत जगह डाल दिया है। इसको हमको करना है माउस मूव, ठीक है, और यहाँ पेस्ट करना है। उसी तरह सबको कॉपी करना होगा, हटाना होगा मुझे, और इस सबको माउस मूव पे ले जाना होगा, माउस मूव।
जस्ट पेस्ट कर दीजिए। मैंने वो गलती से ये कोड कहीं और लिखना था, मैंने लिख दिया है कहीं और, तो इसको माउस मूव में कर दीजिए और इसको पेस्ट कर दीजिए। अब देख लेते हैं कि सही मैंने डाला है या गलत डाल दिया। फाइन, अब ये काम कर रहा है, एक बार क्लिक कर रहे हैं माउस, ये क्लिक हो रहा है। बट इसमें एक चीज़ मैं बताता हूँ, जैसे मान लीजिए कि आपने इस पर सिलेक्ट फोल्डर किया और गलती से आपने फोटो को सिलेक्ट करके माउस को आपने यहाँ से हटा दिया, तो देखिए यहाँ पे ये जो सिलेक्ट फोल्डर है आपका, माउस ले जाऊंगा तो हट जाएगा, ये हाईलाइटेड है, ये हाईलाइटेड हट जाना चाहिए ना। तो इसको क्या करेंगे, सिलेक्ट फोल्डर में हम क्या करेंगे, सिलेक्ट फोल्डर, यहाँ सिलेक्ट फोल्डर में जाएंगे और insert image से पहले यहाँ पे कर देंगे me dot select folder dot back style equal to zero. अब यहाँ पे हम रन किए, अब यहाँ पे देखिए सेलेक्ट फोल्डर हमने किया। ये सब स्टेप बाय स्टेप है कि आपको जो करना है वो कोड लिख दीजिए। अभी तो ये दिखेगा, लेकिन जैसे ही यहाँ पे फोटो आएगा उसके बाद ये यहाँ से हट जाएगा। लेकिन उसी तरह Preview में भी आएगा। मान लो कि आपको Preview देखना है, आपने अगर इस पर क्लिक कर दिया तो देखिए ये वाला बटन जो है ना पीला का पीला ही दिख रहा है। इसको अगर आपने बंद कर दिया तब ये जाके हटेगा। फाइन, तो इसमें इसे सेलेक्ट किया, इस पर क्लिक किया, इसे जब बंद करेंगे तब जाके ये हटेगा। फाइन, तो इस Photo Gallary यानी Photo Manager का आप यूज कहाँ करेंगे ये मैं बता दूं कि कभी-कभी क्या होता है ना कि आपके पास बहुत सारे फोटो, आप एक तरह से फोटो मैनेजमेंट करते हो, तो आपको किसी ने कोई आके कहा कि हमें ये फोटो चाहिए, हमें सर्च करके बताओ कि इस तरह के फोटो कितने हैं, तो आप कैसे सर्च करोगे। तो उसको, उसके लिए ये Photo Manager जो है वो बहुत काम का चीज़ है। तो मैं एक डेडिकेटेड वीडियो Photo Manager पे बनाने वाला हूँ विथ इवेंट ऑर्गेनाइजर के रूप में, जिसमें इस चीज़ को अप्लाई करूंगा वहां पे। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना, और अगर आपके कोई फीडबैक हो तो please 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 comment box में जरूर डालें। इसी के साथ धन्यवाद।